Ayurveda home care में आपका स्वागत है। गर्मियां शुरू हो गई हैं, ऐसे में लोग ठंडे ठंडे शरबत पीना शुरू कर देते हैं। खासकर बेल का शरबत लोग बहुत पसंद करते हैं और करें भी क्यों ना। बेल का शरबत स्वाद के साथ साथ औषधीय गुणों से जो भरपूर होता है। बेल शरबत रक्त को शुद्ध, भूख ना लगना, कब्ज, बवासीर और लिवर डिजीजेस के लिए बहुत अच्छा एपेटाइजर होता है और पाचन के नुकसान को दूर करने में भी मदद करता है। तो दोस्तों, आज हम बेल के शरबत के बारे में बात करेंगे। बेल में protein, phosphorus, carbohydrate, iron, calcium, fat, fibre, vitamin C और बी पाया जाता है। आयुर्वेद में इसके रस को खाली पेट पीने की सलाह दी जाती है। ये ज्यादा फायदेमंद होता है। गर्मियों में ये आपके शरीर को अंदर से ठंडा रखता है और साथ ही ये लू जैसी समस्याओं में भी लाभदायक होता है। गर्मियों में डायरिया की समस्या भी आम होती है। ऐसी स्थिति में होने वाले उल्टी दस्तों और जी मचलाने में बेल का शरबत पीने से लाभ होता है। इससे आपको अंदर से अच्छा महसूस होगा और पेट को शीतलता का आभास होता है। ये आपको कब्ज और गैस की बीमारी से राहत दिलाता है। इसका सेवन करने से आपको अपच में भी राहत मिलती है। छाती में जमे कफ से तेज खांसी आती है, जिसकी वजह से रोगी रात भर सो नहीं पाता। ऐसे में बेल के गूदे को पानी में हल्की आंच में पकाएं। जब पानी की मात्रा थोड़ी सी रह जाए तो उतार कर छान लीजिए। अब इसमें स्वाद अनुसार चीनी मिला लें और थोड़ी सी केसर और थोड़ी जावित्री डालकर इसे सुगंधित बना लें। अब इसे थोड़ा थोड़ा करके पिएं, फायदा होगा। बेल का शरबत मासिक धर्म विकार और स्तनपान के विकार को दूर करने में भी प्रभावी है। बेल शरबत कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रण में रखने में मदद करता है और ये रक्त में भी कोलेस्ट्रॉल स्तर को कम कर देता है। बेल शरबत में रोगाणुरोधी गुण होते हैं। फंगल और वायरल इन्फेक्शन को नियंत्रित करने के लिए बेल के रस का सेवन किया जा सकता है। बेल का रस शहद के साथ पीने से एसिडिटी का उपचार होता है। बेल के रस में कुछ बूंदें देसी घी की मिला लीजिए और इस मिश्रण का नियमित रूप से एक मात्रा में सेवन कीजिए। इससे आपको दिल से जुड़ी बीमारियों का खतरा नहीं रहता है और ये आपके ब्लड शुगर को भी नियंत्रित करता है। डायबिटीज के मरीजों को बाजार में मिलने वाले बेल का शरबत बिल्कुल नहीं पीना चाहिए, क्योंकि इसको बनाते समय इसमें चीनी डाली जाती है। उन्हें घर पर बेल का रस बनाकर ही पीना चाहिए। चलिए अब हम आपको बेल का शरबत घर पर बनाने की विधि बताते हैं। इसके लिए आपको चाहिए एक बेल, आधा कटोरी चीनी और छोटी आधी चम्मच इलायची पाउडर। सबसे पहले बेल को तोड़कर दो टुकड़े कर लें। अब एक चम्मच से या चाकू की सहायता से बेल का गूदा बाहर निकाल लें। अब किसी बर्तन में थोड़ा ताज़ा पानी लेकर बेल के गूदे को उसमें मिला लें और आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें।
भीगने के बाद गूदे को अच्छी तरह से मसल लें, फिर छन्नी से छान लें जिससे कि रेशे और बीज अलग हो जाएं। छानने के बाद उसमें चीनी मिलाएं और जब चीनी घुल जाए तो ठंडा पानी और इलायची पाउडर डालकर उसे मिक्स कर लें। बेल के रस में काला नमक, भुना और पिसा हुआ जीरा और काली मिर्च डालकर भी सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।